नमस्कार साथियों, elan vital Sumedha Kataria talks की ऊर्जा अपरिमित श्रृंखला की द्वादश कड़ी में आपका स्वागत और अभिनंदन। साथियों, एक शब्द बहुत कॉमन प्लेस है, ईगो। ईगो या अहम का अस्तित्व तो मानव सृष्टि के आरंभ से ही है। सिगमंड फ्रायड ने थियरी ऑफ साइको एनालिसिस में ईगो को उन समस्त शारीरिक और मानसिक शक्तियों के रूप में एक्सप्लेन किया जिनसे कोई भी व्यक्ति दूसरे से अलहदा होता है, भिन्न होता है। ये किसी भी व्यक्ति की निजता की विशेषता है। आज ईगो या अहम पर बात करना चाहूंगी। ईगो हमारी ऑरा और ऊर्जा को तुरंत प्रभावित करता है, इंस्टेंटेनियसली। ईगो हमारी ऊर्जा को बूस्ट भी करता है, पर अति होने पर हमारी पॉजिटिव एनर्जीज को डिप्लीट करने लगता है, क्षीण कर देता है। इसका सीधा असर उन पर भी पड़ता है जिन्हें किसी भी संबंध में husband spouse, parents children, boss subordinate, सत्ता जनता और फ्रेंडशिप्स में किसी एक की ईगो के रूबरू होना पड़ता है, तो रिसिपिएंट की ऊर्जा और ऑरा भी क्षणांश में त्वरित प्रभावित होती है। ईगो है व्यक्ति का स्वयं के बारे में उच्च विचार, the good opinion that one has of oneself. जहां जहां ईगो शब्द का प्रयोग किया जाता है वो मैं, मेरा से संबद्ध होता है। अपने हित के लिए किए एक्शन ईगोइज्म के दायरे में आते हैं। मैं क्या चाहता हूं या चाहती हूं अनुसार किया कार्य ईगोटिस्टिक कहलाता है। ये सब हमें दूसरों में तो दिखता है पर खुद में अक्सर नहीं। यहाँ हर कोई रखता है खबर गैरों के गुनाहों की, अजब फितरत है कोई आईना नहीं रखता। वह ईगो या अहम ही है जिसके कारण हम किसी कार्य के लिए खुद को झोंक देते हैं। ईगो हमें शक्ति और हिम्मत देता है। यह हमारे अंदर बोल्डनेस पैदा करता है जिससे हम चुनौतियों का सामना धीरज और दृढ़ता से कर पाएं। एक दृढ़ अहम डिप्रेशन को खत्म कर देता है। अक्सर हम सोचते हैं कि ईगो या अहम भाव स्वार्थी होता है, लेकिन वह अहम ही है जो क्रिएटिविटी और उदारता के लिए प्रेरित करता है। यह हम में निहित खुदी का भाव है जो खुदाई को भी चैलेंज करने का सामर्थ्य रखता है।
हमारा अहम हमारे स्व के भीतर से उपजता है और स्वयं के लिए ही होता है। ऐसा हो सकता है कि हमारा ईगो बाजी दफा भ्रमपूर्ण भावों या विचारों पर आधारित हो। Ego may be based on false ideas and thoughts. इसलिए साथियों, बहुत ज़रूरी है अवेयरनेस में रहना और अपने आप को देख पाना, बांच पाना, ताकि निजी ग्रोथ का रास्ता सुगम रहे। ईगो की टेंडेंसी होती है एरोगेंस में परिवर्तित होने की। बस इतनी सी बात समंदर को खल गई, एक कागज की नाव मुझ पे कैसे चल गई। ईगो हमारा अहम नए दोस्त बनाने में बाधक होता है। सामान्यतः हमें दूसरों को अप्रिशिएट करने, उनको कॉम्प्लीमेंट करने से और उनसे माफ़ी मांगने से भी रोकता है, प्रोहिबिट करता है। स्ट्रॉन्ग ईगो बिला शक बहुत जल्द आहत हो सकता है। न जाने न जाने कितने रिश्ते खत्म कर दिए इस भरम ने कि मैं सही हूं, सिर्फ मैं ही सही हूं। साथियों, इतना सटल और सूक्ष्म होता है ईगो का वास हमें कि हम अपने भीतर इसका अस्तित्व स्वीकार ही नहीं कर पाते। और सच ये भी है कि किसी और के जताने पे तो कतई ही नहीं, किसी का हमारे बारे में ऐसा जिक्र भी हमें तिलमिला देता है और हम बहुत स्ट्रांगली प्रतिक्रिया देते हैं। वास्तव में सभी निजी विशेषताएं न्यूट्रल होती हैं, न नेगेटिव न पॉजिटिव। हाँ, उन्हें नेगेटिवली या पॉजिटिवली अप्लाई किया जा सकता है। ईगो स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी का ट्रेट है। जैसे हम कहते हैं ना पंजाबी में वड्डा कौन, तो वो हमेशा वड्डा और अपनी नज़रों में सही होता है। उसे नो सुनना कतई गवारा नहीं होता। उसे नो कहना चोट पहुंचाने के समान है। ईगो के जहन में परफेक्शन या उत्कृष्टता का अपना विजन होता है, जिसे कभी साझा नहीं किया जाता, पर उस तक पूरा ना उतरने पे काफी गाज गिर सकती है, स्पेशली मातहतों पर। ईगो जब भौतिक बाहरी चीजों के साथ जुड़ता है, जब इस पर सत्ता, पावर, पैसे का कलेवर चढ़ जाए, तो ये घमंड कहलाता है, अहंकार के रूप में प्रदर्शित होता है।
और ऐसे में भूल जाता है, मत कर माया को अहंकार, मत कर माया को अहंकार, मत कर काया को अभिमान, काया गार से काची, ओ काया गार से काची, हो जैसे ओसरा मोती। अहंकार जब सर चढ़कर बोलता है तो सलाम का जवाब ना देना, जानबूझ के किसी की उपस्थिति को इग्नोर कर देना स्ट्रॉन्ग ईगो के प्रदर्शन दायरे में आता है। ईगो को भाता है क्रोध, तंज, सार्केज्म, लाउडनेस और अभिव्यक्ति, वो किसी भी फॉर्म में हो, तीखे, कंटीले, प्रतिक्रियात्मक कमेंट, औरों के सामने हर्ट करना, हिंसक मौन को पालना या अवसर की तलाश करके प्रतिक्रिया देना इन्फ्लेटेड ईगो की प्रवृत्ति है। ईगो सैडिज्म में परिवर्तित हो जाता है जब किसी को दूसरों को तकलीफ देकर हर्ट करके खुशी मिलने लगे। कबीर कहते हैं, कबीरा गर्व न कीजिए, रंक न हंसिए कोई, अजहू नाव समुद्र में ना जानो क्या होए। ईगो की एक किस्म इंटेलेक्चुअल ईगो है, जिसकी अभिव्यक्ति अपने ज्ञान की श्लाघा और दूसरों के ज्ञान की आलोचना पर निंदा में पाई जाती है। हमारा ज्ञान, नॉलेज उच्च हो सकता है, पर दूसरों का नगण्य समझना सही नहीं। जहां अहंकार का वास होता है, वहां विनम्रता, बुद्धि, विवेक कंस्पिकुअस बाय एब्सेंस पाए जाते हैं। साथियों, ईगो की गति यदि बेलगाम हो जाती है तो हमें चोट पहुंचा सकती है। ईगो दिल के दरिया की मानिंद है जो कभी-कभी बेसिमत भी चलने लगता है, ये भूल कर कि इसे किसी रोज उतर जाना है, लौट के घर आना है। मुझे क्षमा करें इस वक्तव्य के लिए, पर कोरोना ने कहीं 21वीं शताब्दी के 21वें वर्ष के मानव के अहम को आहत किया है, हमें दुर्बल और असहाय महसूस करा दिया है। पंजाबी में ईगो को हौमे कहा जाता है। नानक हौमे रोग बुरा, हौमे रोग वड्डा संसार, जिससे तकलीफ ही पहुंचती है और इससे बचना चाहिए। गुरुवाणी में यह भी कहा गया है, आपा गया ता आप ही भया, कि जब खुद से, स्व से आपा भाव दूर हो जाता है तो इंसान रब रूप ही हो जाता है। जब तक ईगो या अहम से हम स्वयं ऊपर रहते हैं, तब तक वो एसेट है, पॉजिटिव ऊर्जा सुलभ करता है। पर जब हमारा ईगो हमसे ऊपर हो जाता है तो हमारे लिए बोझ बन जाता है, अ लायबिलिटी। स्वामी अवधेशानंद जी के शब्दों में सत्ता का अभिमान, संपत्ति का अभिमान, बल का अभिमान, रूप का अभिमान, अनुभव, कर्तव्य, कर्तापन व पद का अभिमान, चरित्र, कुल, विद्वता का अभिमान, यह नौ प्रकार के अभिमान हैं। पर मुझे अभिमान नहीं है, ऐसा आभास होने जैसा भयानक अभिमान दूसरा नहीं। साथियों, स्वीकार भाव आ जाए हम में, ये मान लें, हम स्वीकार कर लें कि हम में अहम है, तो बहुत से रास्ते हैं जहां से चल के सब्लिमेट हो सकता है हमारा अहम। तनिक विनम्रता ईगो का दुष्प्रभाव धो सकती है। गुरु नानक कहते हैं, नानक नीवा जो चले लगे न तत्तीवा। कबीर कहते हैं, मैं मैं बड़ी बलाई है, सके निकल तो निकले भाग, कहे कबीर कब लग रहे रोई लपेटी आग। आवश्यकता है जागरूक होकर ये जाना जाए कि क्या हमें हमारा ईगो खुशी दे रहा है, खालिस, प्योर, सच्ची सुच्ची खुशी, या दुख, आहतपन, तकलीफ, कुंठा। साथियों, अवेयरनेस में रहें, राजी राजी रहें। हम स्वयं अपनी ईगो से कहीं अधिक महत्वपूर्ण हैं। हमारी अपनी ऊर्जा के प्रति सजगता हमें ज़रूरत महसूस करवाती है हमारे सोच में बदलाव की, जिससे हम नेगेटिव थॉट्स से बच सकें और खुश रह सकें, आनंदित, जो कि हमारा मूल स्वभाव है, और औरों को भी रख सकें ऊर्जित, चार्जित अपनी अपरिमित ऊर्जा से। अपने कमेंट्स से ज़रूर अवगत करवाइएगा। जल्द ही फिर मिलेंगे। जय हिंद।